नमस्कार दोस्तों, welcome to study news. इस वीडियो में हम लोग asteroids, comets और meteors के बारे में जानेंगे। Asteroids यानी क्षुद्रग्रह, comets यानी पुच्छल तारा और meteors यानी उल्का। ये तीनों आपस में कैसे भिन्न हैं इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा। So let's start. तो सबसे पहले बात करते हैं asteroids के बारे में। Asteroids यानी क्षुद्रग्रह एक खगोलीय पिंड होते हैं जो ब्रह्मांड में विचरण करते रहते हैं। ये आकार में ग्रहों से छोटे और उल्का पिंडों से बड़े होते हैं। खोजा जाने वाला सबसे पहला और बड़ा क्षुद्रग्रह Ceres है। इसे अठारह सौ उन्नीस में Giuseppe Piazzi द्वारा खोजा गया था। Giuseppe Piazzi एक इटालियन कैथोलिक पादरी हैं जो गणितज्ञ और खगोलशास्त्री थे। उन्होंने Palermo में एक वैधशाला की स्थापना की थी। उनकी सबसे प्रसिद्ध खोज पहला बौना ग्रह और Ceres है। मंगल ग्रह और बृहस्पति के मध्य करोड़ों किलोमीटर क्षेत्र में भिन्न भिन्न आकार के पिंडों की पट्टी है, जिन्हें क्षुद्र ग्रह कहते हैं। इनकी अनुमानित संख्या लगभग चालीस हजार से अधिक है। ये सभी क्षुद्र ग्रह सूर्य के चारों तरफ अन्य ग्रहों की तरह दीर्घ वृत्ताकार कक्षा में पश्चिम से पूर्व घड़ी की सुई के विपरीत परिक्रमा करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय खगोलिकी संगठन ने छब्बीस अगस्त दो हज़ार छह को क्षुद्रग्रह तथा अन्य आकाशीय पिंड को स्मॉग सोलर सिस्टम बॉडीज़ की उपमा दी थी। प्लूटो को सौरमंडल के ग्रहों की श्रेणी से हटाने के बाद खगोल शास्त्रियों ने प्लूटो व उसके जैसे अन्य क्षुद्र ग्रहों के लिए एक नई श्रेणी बना दी है। प्लूटो के अतिरिक्त एरिस को ही फिलहाल इस श्रेणी में रखा गया है। इस नई श्रेणी को plutoid नाम दिया गया है। अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ ने कहा है कि नेपच्यून के बाद या उससे दूर की कोई भी खगोलीय वस्तु या गोलाकार वस्तु होगी जिसमें गुरुत्वाकर्षण बल के साथ साथ न्यूनतम निर्धारित चमक होगी, उसे plutoid कहा जाएगा। अब बात करते हैं comets यानी puchhal taro ke bare me। Comets को धूमकेतु भी कहा जाता है। धूमकेतु सौरमंडलीय निकाय है जो पत्थर, धूल, बर्फ और गैस के बने छोटे छोटे खंड होते हैं।
यह ग्रहों के समान सूर्य की परिक्रमा करते हैं। छोटे पथ वाले धूमकेतु सूर्य की परिक्रमा एक अंडाकार पथ में लगभग छह से दो सौ वर्ष में पूरी करते हैं। कुछ धूमकेतु का पथ वलयाकार होता है और वो मात्र एक बार ही दिखाई देते हैं। लंबे पथ वाले धूमकेतु एक परिक्रमा करने में हजारों वर्ष लगाते हैं। अधिकतर धूमकेतु बर्फ, कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन, अमोनिया तथा अन्य पदार्थ जैसे सिलिकेट और कार्बनिक मिश्रण के बने होते हैं। धूमकेतु के तीन मुख्य भाग होते हैं, न्यूक्लियस, कोमा और टेल। न्यूक्लियस धूमकेतु का केंद्र होता है जो पत्थर और बर्फ का बना होता है। न्यूक्लियस के चारों ओर गैस और धूल के बादल को कोमा कहते हैं। न्यूक्लियस और कोमा से निकलने वाली गैस और धूल एक टेल यानी पूंछ का आकार ले लेती है। सबसे पहले टाइको ब्राहे ने धूमकेतु की खोज की थी। बीसवीं सदी के शुरुआत से धूमकेतु के नाम उनके खोजकर्ताओं और वर्ष के आधार पर रखे जा रहे हैं और यह परंपरा आज भी जारी है। अब बात करते हैं मीटियर यानी उल्का के बारे में। आकाश में कभी-कभी एक ओर से दूसरी ओर अत्यंत वेग से जाते हुए या पृथ्वी पर गिरते हुए जो पिंड दिखाई देते हैं उन्हें उल्का और साधारण बोलचाल में टूटते हुए तारे या लूका कहते हैं। उल्काओं का जो अंश वायुमंडल में जलने से बचकर पृथ्वी तक पहुंचते हैं उसे उल्का पिंड कहते हैं। प्राय प्रत्येक रात्रि को उल्काएं अनगिनत संख्याओं में देखी जा सकती हैं, लेकिन इनमें से पृथ्वी पर गिरने वाले पिंडों की संख्या बहुत ही कम होती है। वैज्ञानिक दृष्टि से इनका महत्व बहुत अधिक है, क्योंकि एक तो ये अति दुर्लभ होते हैं, दूसरे आकाश में विचरते हुए विभिन्न ग्रहों इत्यादि के संगठन और संरचना के ज्ञान के प्रत्यक्ष स्रोत केवल ये पिंड ही हैं। इनके अध्ययन से हमें यह भी पता चलता है कि भूमंडलीय वातावरण में आकाश से आए हुए पदार्थ पर क्या-क्या प्रतिक्रियाएं होती हैं। इस प्रकार ये पिंड ब्रह्मांड विद्या और भूविज्ञान के बीच संपर्क स्थापित करते हैं। पृथ्वी पर भारी उल्का पिंडों के गिरने से उल्कापातीय crater का निर्माण होता है। विश्व का सर्वाधिक प्रसिद्ध उल्कापातीय crater यू एस ए के एरिजोना में विंस्लो में बैरिंगर उल्कापातीय crater है। भारत में भी महाराष्ट्र राज्य के बुलढाणा जिले के लोनार झील भी उल्कापातीय crater का उदाहरण है।
पृथ्वी की सतह पर मिलने वाला सबसे बड़ा उल्का पिंड होबा वेस्ट है, जो नामीबिया के ग्रुटफोंटिन के पास पाया गया। तो दोस्तों, ये थी पूरी जानकारी एस्टेरॉयड, comets और meteors के बारे में। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.